मैं वाबना आप सभी का स्वागत करती हूं अपने यूट्यूब चैनल वाबना के अपने रसुई में आज मैं आपके लिए लेकर रहे हूं होली स्पेसल आलो के बहुत ही अच्छे चिप्स जिसे आप घर पर आसानी से बना सकते हो आपको मार्गेट जाने की बिल्कुल भी की आसानी से बन सकते हैं और वीडियो को लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वैल आइकन को प्रेस कर लें जिससे हमारी एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए तो अगर आपको भी रैस्पी अच्छी लगे तो एक बार आप घर पर बन चील लें और इसको एक चील के अल्प से इसका छुलकावतार के चील लेंगे हम सबी आलो को आलोगों को मैं चील लेना है अच्छे से और जब मन करें आप तब इन्हें तलकर खा सकते हैं बच्चे बड़े सभी को बहुती पसंदाने वाले हैं और बहुती आसानी से बनकर तैयार हो जाते हैं और अब होली आने वाली है तो आप इसे बना कर रख सकते हैं और फेस्टिबल्स में बहुत ही काम आते हैं और अब देखिए यहां पर हम इनको छीलते हुए जाएंगे और एक पानी में अच्छे से इनको डोगो लेंगे ताकि हमारे आलू काले ना पड़ से दिखाती हूं फिर उसके बाद मैं सिम्पल से बना के दिखाऊंगे आपके लिए इस तरह से आपको किस्ते चाना और चिपसे अपने बनकर तयार हो जाएंगी इसमें ना बहुती पतली पतली चिपस बनती हैं बहुती टेश्टी लगती है जो बना के कहाने में अब आपको दिखा सकते हैं देखिए देख सकते हैं इस तरह की सिंपल चिप्स बन कर तयार होंगी इसमें से हमारी उंगले भी दिख रहे हैं इस तरह की पतली बन रही हैं अगर हम चाकू की अलब से इनको काटेंगे तो बहुती मोटी ही बनेंगी इसलिए अगर आपके पास ऐसा तो आप चाकू को कि अलबा से भी कर सकते हैं वैसे तो सभी के गर में यह चीज अभी लिवल होती है और इस तरह से हमने को वनालेनी तो अच्छे से इनको पानी में डाल देना है पानी में इनको ऊबर पार पानी रखनायन के उपर से नहीं तो हमारी चिप-स काली पड़ जाएंगी मैंने आप एक कडाई में इनको रख लिया और पानी खूप सारा डाला है और आपको दिखाने के लिए मैं इसको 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 निकाली हूँ नहीं तो इसको भरी बाल्टी पानी में इसको डाल देंगे जिसे अंदर से डूबती रहें डूबी रहें आप हम इसको इसको इस्तमाल कर सकते हो आप इन चिप्सों को और अगर आप साधा नमक डालोगे तो आप सिर्फ इसे रेगुलर यूज में ही ले सकते हो और अब हम इसमें यहां पर अपनी चिप्स को दीरे-दीरे करके डाल देंगे और बिल्कुल मार्केट जैसी चिप्स बनकर त्यार होती है यह भी एक सीक्रेट है इनका और अब हम इसे दो मिनट के लिए छोड देंगे डख कर रखेंगे इसको ताकि बापसी अच्छे से पक जाएं और दो मिनट होने के बाद देखिए दो मिरेट हो चुकेए दो से तीन मिनट अब देख लेते हैं आप आ पसको तेह करने पकालार निचिए अधर इनका consolidation बाछी बदल चुका है इस थोड़े थोड़े यलोग टाइप के हो गए और इसको हाथ से मसल कर देख लेना है कि हमारे आलू हुए के नहीं हमें इनको अच्छी से बिल्कुल भी नहीं पकाना हलका सा इसमें बाप लगनी चाहिए बस इतना ही पकाना हमें इनको वरना आलू की चिप्स जो हैं घोड़ ज और सभी को इसी तरह से हम निकाल लेंगे बहुत ही क्रिस्पी चिप्स बन कर तयार होंगी हमारी विल्कुल भी जंजट नहीं है इसमें स्रिफ आलू को आपको छील कर रखना है और कद्दू करते जाना है और पानी में डाल जाना अगर आपके बड़ा बरतन है तो आप उस पानी डालकर नमक डालकर उसे उबाली है और अलो की चिप्स उसमें भरके दाली है निकालने के बाद आप उस पानी को दुबारा यूज कर सकते हैं जिस तरह से हम यहां पर यूज करेंगे अब देखिए हम अश wrapped से डखकर रख देते हैं अब देखिए हमने आप एक खरट ली है आप एक खटिया लेनी और उस पर पतली चद्र बिछा देनी है आपके पास जो भी अवेलेवलों मैंने आप चुनिका यूज क्या और इस पर अपनी चिप्सों को इस तरह से करके अलग-अलग करके बिछा देना है और आपको इसे एक दिन पूरी कडी दूप में सुखाना आप देखिए सूकने के बाद हमारी चिप्स कुस इस तरह की हो गई है और बहुत ही पतली पतली सौफ बनकर त हुआ क्या पर ऊसक्त翼ों और देख आप अभाम क्ट के लागर देंगे लिए तेल्म हमारा गर्म हो चुका है और अब आपको दालते हैं इतना गरम करना है लाय फलेम पर गरम करना उसके बाद आपको फ्लेम लू कर देना है और देखिए हम चिप्स डालते जाएंगे और चिप्स हमारी एकदम तयार हो जाती है एक सेकेंड वीडियी लगता है इनको सिखने में अगर आप इसे बनाना चाते हो तो पीडियो को पूरा वोच करें तभी आपको समझ में आएगा और इस तरह से हम सारी चिप्स तल कर निकालेंगे अगर आप चाहे तो इन्हें ऐसे भी खा सकते हैं वरना आप इनको साथ चाट मसाला और काला नमक डाल कर इन पर उपर से मसाल डाल सकते हैं तो इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा तो तो मिलते हैं अगली वीडियो में आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो तब तक के लिए बाए